Hello friends, welcome to Vigyan Sarovar. आज हम लोग plasma membrane के सेकंड पार्ट पर डिस्कशन करेंगे। उससे पहले हमने बेसिक्स ऑफ plasma membrane और साथ में फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के बारे में डिस्कशन किया था। तो अभी हम लोग आज जो बात करने वाले हैं वो chemical composition of plasma membrane और जो डिफरेंट टाइप के फॉस्फोलिपिड्स पाए जाते हैं उनके बारे में डिस्कशन करेंगे और साथ में चार्ज कैलकुलेशन कैसे किया जाता है उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हमें पता है कि मीन्स जो भी plasma membrane होती है उसमें मेजर टू कंपोनेंट होते हैं, लिपिड और प्रोटीन, और उसके साथ साथ कार्बोहाइड्रेट भी पाए जाते हैं। तो जो लिपिड पाया जाता है वो फॉस्फोलिपिड के फॉर्म में होता है। तो जैसे सपोज आपको लिपिड के बारे में पता है कि लिपिड क्या होते हैं, हाइड्रोफोबिक और वाटर इनसॉल्युबल मॉलिक्यूल होते हैं। तो कोई भी ऐसा कंपोनेंट जिसमें कि कोई हाइड्रोफोबिक ग्रुप हो तो उसको हम लोग लिपिड की कैटेगरी में रख देते हैं। तो लिपिड तो कई तरह के होते हैं, like simple lipid, complex lipid और डिराइव्ड लिपिड। तो ये फॉस्फोलिपिड किस कैटेगरी में आते हैं? तो अगर हम लोग फॉस्फोलिपिड की बात करें तो फॉस्फोलिपिड आते हैं कॉम्प्लेक्स लिपिड की कैटेगरी में। तो मेम्ब्रेन पे जो भी लिपिड्स पाए जाते हैं वो वो किस कैटेगरी में है, कॉम्प्लेक्स लिपिड्स हैं, मीन्स फॉस्फोलिपिड की कैटेगरी में आते हैं। अब अगर हम लोग प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन जो फॉस्फो मीन्स लिपिड बाइलेयर में जो एम्बेडेड होती हैं वो प्रोटीन की बात कर सकते हैं। तो प्रोटीन भी दो तरह के होते हैं, इंटीग्रल और पेरिफेरल प्रोटीन। तो कुछ प्रोटीन्स एम्बेडेड होते हैं, कुछ प्रोटीन ऐसे भी होते हैं जो कि सरफेस पे पाए जाते हैं। तो सेकंड कंपोनेंट हमारा प्रोटीन है। थर्ड कंपोनेंट जो कि कम मीन्स होता है और वो कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में होते हैं। कार्बोहाइड्रेट या तो प्रोटीन से अटैच रहते हैं या फिर लिपिड से अटैच रहते हैं। जब कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन से अटैच होते हैं तो उन प्रोटीन को ग्लाइकोप्रोटीन्स कहा जाता है और अगर लिपिड से अटैच है तो ग्लाइकोलिपिड्स बोला जाता है। और ये जो कंपोनेंट ग्लाइकोलिपिड या ग्लाइको लिपिड या ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं ये रिकॉग्निशन में भी हेल्प करते हैं। तो ये बेसिकली जो कार्बोहाइड्रेट मोइटीज हैं वो लिपिड या प्रोटीन के उन सरफेस पे मीन्स आउटर लीफलेट पे पाया जाता है। जैसे कि हमने आपको बताया था कि यहाँ पे इस तरह से फॉस्फोलिपिड पाए जाते हैं और इन फॉस्फोलिपिड लिपिड में जो आप देख सकते हैं कि ये आउटर लीफलेट है और ये इनर लीफलेट है। तो आउटर लीफलेट में जो भी प्रोटीन या लिपिड पाए जाएंगे वहाँ पे इस ये कार्बोहाइड्रेट मोइटीज मोस्टली पाए जाते हैं। अब यहाँ पे एक चार्ट बना हुआ है जिसमें पूरे सेल मेम्ब्रेन के कॉम्पोजिशन के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे थ्री कंपोनेंट है, लिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। अगर हम लोग मेम्ब्रेन लिपिड की बात करें तो approximately fifty percent by mass contribution होता है और अगर हम लोग प्रोटीन की बात करें तो सैंतालीस परसेंट और कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो थ्री परसेंट। बेसिकली मीन्स कि ये हम एक टिपिकल एनिमल सेल का कॉम्पोजिशन बता रहे हैं, बट ये कुछ कॉम्पोजिशन वेरी भी कर सकता है। आपको डिफरेंट डिफरेंट बुक में ये डिफरेंट डिफरेंट मीन्स कि थोड़ा बहुत वेरिएशन मिलेगा, but most of the books में ये लिखा हुआ है कि फिफ्टी परसेंट मेम्ब्रेन लिपिड का कंट्रीब्यूशन होता है।
अब इसके बाद अगर हम लोग मेम्ब्रेन लिपिड की बात करें तो मेम्ब्रेन लिपिड की थ्री कैटेगरीज हैं। मीन्स कि एक होते हैं फॉस्फोलिपिड टाइप स्फिंगोलिपिड, दूसरे होते हैं फॉस्फोग्लिसराइड्स, तीसरे होते हैं कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल। तो कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल तो हमें पता है कि सत्ताईस कार्बन का मीन्स लिपिड मॉलिक्यूल होता है जिसके पास एक O H group होता है और वो इंटरकैलेट करता है हाइड्रोफिलिक रीजन ऑफ फॉस्फोलिपिड में, और जो इसकी रिंग स्ट्रक्चर होते हैं जो कि हाइड्रोफोबिक होता है वो इंटरकैलेट करता है मीन्स की फॉस्फोलिपिड के फैटी एसाइल टे, टेल की तरफ। और अब हम लोग स्फिंगोलिपिड की बात करेंगे तो ये पहले हम लोग इसके बारे में बाद में डिस्कशन करेंगे, उससे पहले हम लोग फॉस्फोग्लिसराइड पे आते हैं। फॉस्फोग्लिसराइड्स जो plasma membrane में पाए जाते हैं वो फोर टाइप के होते हैं, phospho sphingcholine sorry phosphatidyl choline, phosphatidyl ethanolamine and phosphatidyl serine and phosphatidyl inositol. तो ये किस तरीके से मीन्स कि यही जो चार टाइप के आपको फॉस्फोटाइडल कोलिन, एथेलामीन, सीरीन और इनोसिटॉल दिख रहे हैं, ये मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं आउटर लीफलेट और इनर लीफलेट में, और ये आइडेंटिकल फॉर्म में नहीं होते। मीन्स कि आउटर लीफलेट में अलग कॉम्पोजिशन होगा, इनर लीफलेट में अलग कॉम्पोजिशन होगा, इसलिए ये जो लिपिड बाइलेयर होती है वहाँ पे क्रिएट करते हैं एसिमेट्री। तो इसलिए हम लोग बोलते हैं कि जो लिपिड बाइलेयर होती है वो एसिमेट्रिकल होती है। इसके बारे में अभी हम आगे और डिस्कशन करने वाले हैं। तो इस तरीके से आप ये समझ सकते हैं। तो जैसे सपोज कि अगर आउटर लेयर की बात करें तो फॉस्फोटाइडल कोलिन पाया जाता है, अगर इनर की बात करें तो वहाँ पे फॉस्फोटाइडल एथोलामीन या सीरीन पाए जाते हैं। तो किस तरीके से ये मॉलिक्यूल चार्ज भी क्रिएट करते हैं अभी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। अब इसके बाद हम लोग प्रोटीन की अगर बात करें तो प्रोटीन यहाँ पे थ्री टाइप्स के दिख रहे हैं, इंटीग्रल प्रोटीन, पेरिफेरल प्रोटीन और lipid anchored protein. Integral protein वो प्रोटीन जो कि फॉस्फोलिपिड में एम्बेडेड होते हैं, पेरिफेरल प्रोटीन वो प्रोटीन जो कि साइड सरफेस पे होते हैं, नॉन कोवेलेंटली अटैच होते हैं और वो ईजिली रिमूव किए जा सकते हैं, और लिपिड एंकर्ड प्रोटीन वो प्रोटीन जो कि लिपिड से एंकर्ड होते हैं। तो इस तरीके से थ्री टाइप के प्रोटीन होते हैं। जब हम लोग प्रोटीन का डिस्कशन करेंगे तो वहाँ पे इन सारे प्रोटीन्स का कि क्या इंपॉर्टेंस है, किस तरह से कौन से प्रोटीन आयंस बना मीन्स कैरियर चैनल बनाते हैं या मीन्स आयंस को ट्रांसपोर्ट करने के लिए किस टाइप के ये स्ट्रक्चर बनाते हैं, उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। और यहाँ पे मेम्ब्रेन कार्बोहाइड्रेट का दिया हुआ है, तो ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं, मीन्स कि कार्बोहाइड्रेट अगर प्रोटीन से जुड़ गए तो ग्लाइकोप्रोटीन्स बोलेंगे और अगर लिपिड से जुड़ गए तो ग्लाइकोलिपिड्स बोलेंगे। तो ये सेल मेम्ब्रेन के कॉम्पोजिशन के बारे में है। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो जब हमें मीन्स कि अभी हम लोग बेसिकली इस पे फोकस होने वाले हैं, जो ये आपको दिख रहे हैं फॉस्फोटाइडिल मीन्स कि फॉस्फोग्लिसराइड पे फोकस होने वाले हैं। तो इसके बारे में जानने से पहले हमें एक ब्रीफ में पता होना चाहिए।
कि लिपिड मॉलिक्यूल क्या होते हैं। अगर हम लोग लिपिड मॉलिक्यूल की बात करें तो lipid molecules are the hydrophobic and water insoluble compound. तो they are three kind, three types like simple lipid, here we can see the simple lipid, complex lipid और derived lipid. If we talk about the simple lipids, they are the simple esterified product. Means कि यहाँ पे क्या होता है कि एक एस्टर बॉन्ड का फॉर्मेशन मीन्स होता है, तो इसलिए इनको बोला जाता है कि they are simple esterified products. और अगर हम लोग कॉम्प्लेक्स लिपिड की बात करें तो कॉम्प्लेक्स लिपिड क्या होते हैं, एस्टरीफाइड प्रोडक्ट तो होते हैं, लेकिन साथ में मीन्स कि इसके साथ साथ एक एडिशनल सब्स्टिट्यूएंट का मीन्स एडिशन होता है। तो इस तरह से हम लोग इन कॉम्प्लेक्स लिपिड कहते हैं। और डिराइव्ड लिपिड वो होते हैं जो कि सिंपल मीन्स की जो डिराइव किए जाते हैं सिंपल और कंपाउंड लिपिड से हाइड्रोलिसिस के थ्रू। तो ये मॉलिक्यूल बहुत ही अलग टाइप के होते हैं, इनमें फ्री फैटी एसिड आ सकते हैं या फिर कुछ मीन्स स्टेरॉयड या टर्पीन्स या विटामिन्स, मीन्स कि ये नॉन एस्टेरिफाइड हाइड्रोफोबिक मॉलिक्यूल होते हैं। तो अभी आपको ये समझ में आ गया होगा कि थ्री टाइप के लिपिड मॉलिक्यूल होते हैं। सिंपल लिपिड में एस्टेरिफाइड प्रोडक्ट होते हैं, मीन्स कि esters of fatty acid with alcohol. Complex lipid में एस्टर्स मीन्स कि फैटी एसिड होंगे, एस्टेरिफाइड फैटी एसिड होंगे, लेकिन उसके साथ एक एडिशनल सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप लगा होगा तो उसको कॉम्प्लेक्स कहेंगे। Derived molecule non esterified hydrophobic molecule होते हैं, जैसे कि स्टेरॉइड है, टर्पीन्स है, विटामिन्स है। तो अब हम लोग सिंपल लिपिड की बात करते हैं। तो सिंपल लिपिड में जैसे हम लोग जैसे वैक्स सबसे पहला यहाँ पे दिया हुआ है, तो वैक्स जब ये एस्टर्स हैं तो वैक्स क्या होते हैं, वैक्स होते हैं mono esters of fatty acid, mono esters of fatty acid with long chain, long chain alcohol. तो ये होते हैं वैक्सेस। तो मीन्स कि एस्टर्स क्या होते हैं, एस्टर्स जैसे एस्टर्स का अगर हम लोग बात करें तो एस्टर्स होते हैं कि अगर कोई अल्कोहल अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक ग्रुप मिलके बनाते हैं एस्टर्स का फॉर्मेशन करते हैं। मान लीजिए कि अगर हम अल्कोहल की बात करें तो O H, और अगर किसी कार्बोक्सिलिक ग्रुप की बात करें तो इस तरह का मॉलिक्यूल होगा और इनके बीच में होगी हाइड्रोलिसिस, और इस हाइड्रोलिसिस के थ्रू क्या होगा, वाटर रिलीज होगा, और वाटर रिलीज होने के बाद ये बना लेंगे एस्टर का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इसको हम लोग बोलते हैं एस्टर, मीन्स कि फैटी एसिड का जो एस्टर फॉर्म होता है, तो ये क्या होते हैं, मोनो एस्टर्स होते हैं। अब अगर हम लोग फैट की बात करें तो फैट होते हैं tri esters of fatty acid with glycerol. यहाँ पे हम लोग tri esters of fatty acid with long chain sorry with glycerol.
तो अब ये ट्राई एस्टर्स फैटी एसिड के होते हैं तो किस तरीके से होते हैं, हम लोग इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि ये किस तरह से अपना स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे एक मीन्स अगर हम लोग फैट का फॉर्मेशन देख रहे हैं तो उसमें क्या होगा कि एक ग्लिसरॉल बैकबोन होगा। तो यहाँ पे हम लोग एक ग्लिसरॉल बैकबोन बनाते हैं, क्योंकि हमने एस्टर्स का फॉर्मेशन क्या बताया, एस्टर्स का फॉर्मेशन बताया कि अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक ग्रुप का मीन्स हाइड्रोलिसिस इसके बीच में हो तो एस्टर्स का फॉर्मेशन होता है। तो क्या हुआ कि ये क्या है, ये हमारा ग्लिसरॉल है और ग्लिसरॉल को हम लोग क्या कहते हैं, ट्राई बेसिक अल्कोहल कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे थ्री आपको अल्कोहल ग्रुप दिख रहे हैं तो ये क्या है, ट्राई बेसिक अल्कोहल ग्रुप है। और इसके साथ इसमें जुड़ते हैं फैटी एसिड, मीन्स कि फैटी एसिड के पास क्या है, ये एक तरीके के कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं, तो इनके पास होता है इस तरह का स्ट्रक्चर और इनके साथ इनके पास एक होती है लॉन्ग हाइड्रोकार्बन टेल। तो अब यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि इस तरह से यहाँ पे ये स्ट्रक्चर, तो अब यहाँ पे इनके बीच में होगी हाइड्रोलिसिस और इस हाइड्रोलिसिस के थ्रू यहाँ पे क्या हो जाएगा कि बन जाएगा, ये बन जाएगा फैट, ये फैट का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हम लोग क्या देखा कि जो ट्राई बेसिक अल्कोहल मीन्स कि ग्लिसरॉल है, एक बैकबोन ग्लिसरॉल की है और उस ग्लिसरॉल में क्या हो रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड जो कि क्या है, एक तरीके से फैटी एसिड है, ये फैटी एसिड है, ये फैटी एसिड के पास एक एसाइल चेन है जो कि हाइड्रोफोबिक मीन्स की हाइड्रोफोबिक नेचर की होती है और ये हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। तो ये एक लॉन्ग चेन होती है और इसको इससे इसका जब रिएक्शन होता है तो यहाँ पे क्या होता है, एस्टर बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है और ये बना लेते हैं ट्राई एसाइल ग्लिसरॉल। इसको हम लोग बोलते हैं इस स्ट्रक्चर को ट्राई एसाइल ग्लिसरॉल या फिर हम लोग इसको कह सकते हैं ट्राइग्लिसराइड्स। तो ये आ, क्या होते हैं, ये फैट होते हैं। तो इस तरह से आपको समझ में आ गया कि सिंपल जो ये फैट होते हैं, सिंपल फैट, वो क्या होते हैं, ट्राई एसाइल ग्लिसरॉल या ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं इसको, जो ये हाइड्रोकार्बन जुड़ी हुई है तो यहाँ पे तीन हाइड्रोकार्बन है, तो इसको हम लोग R dash, R double dash और आर ट्रिपल डैश से डिनोट करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि ये ज़रूरी नहीं कि हर फैटी एसिड में जो हाइड्रोकार्बन है वो सेम नंबर ऑफ कार्बन की है। जैसे कि हमने ये स्ट्रक्चर, इस तरह का स्ट्रक्चर बनाया है तो इसका ये क्या डिनोट कर रहा है, ये कार्बन डिनोट कर रहा है। तो यहाँ पे बेसिकली जो देखी गई है चेन वो sixteen to twenty two hydrocarbon की चेन पाई जाती है। तो यहाँ पे क्या है कि ये सोलह की होती है और ये वाली चेन अठारह की होती है। तो इस तरीके से क्योंकि इनके हाइड्रोकार्बन अलग अलग हैं इसलिए इसको आर, आर डबल डैश अलग अलग नाम दे दिया गया है।
अब यहाँ पे जो कार्बन दिए हुए हैं तो या इन कार्बन को जो फर्स्ट कार्बन होता है इसको हम लोग एस एन वन, इसको एस एन टू और इसको एस एन थ्री बोलते हैं। ऐसा क्यों बोलते हैं? ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि जो फैटी एसाइल चेन आ रही है उसमें फिक्स्ड नंबर ऑफ कार्बन नहीं होते हैं, और अगर हमने नॉमेनक्लेचर I U P A C के अकॉर्डिंग किया तो ये कार्बन के नंबर चेंज हो सकते हैं। तो इसलिए जब हमें इस फॉर्म में बेसिक मीन्स की ग्लिसरॉल की जो बैकबोन है उसके बेसिस पर अगर हम इसको इसके कार्बन नंबर को करते हैं तो अगर हम S N one, S N two और एस एन थ्री कहेंगे तो ये हमारे लिए ज़्यादा मीन्स करेक्ट रहेगा और इससे हमारा जो कार्बन नंबर जहाँ पे अल्कोहल ग्रुप थर्ड नंबर का पाया जाएगा तो हम ये कह सकते हैं कि एस एन थ्री कार्बन पे एक यहाँ पे अल्कोहल ग्रुप पाया जाता है। तो इस तरह से हम लोगों ने क्या देखा कि ये फैट का फॉर्मेशन हो गया। अब ये जो हाइड्रोकार्बन है ये लॉन्ग है और ये हाइड्रोफोबिक नेचर की होती है। तो अगर हम लोग ये फैटी एसाइल चेन की बात करें, जैसे यहाँ पे ये फैटी एसाइल चेन है, अगर इस फैटी एसाइल चेन की बात करें तो ये इसके पास क्या है, ये एक हाइड मीन्स की हाइड्रोफोबिक होती है और दूसरी कैसी होती है, लॉन्ग हाइड्रोकार्बन होती है, मीन्स की हाइड्रोकार्बन की बनी होती है। और कितने हाइड्रोकार्बन मीन्स की सिक्सटीन से ट्वेंटी टू के बीच में होती है। और जो plasma membrane में जो भी हाइड्रोकार्बन्स पाए जाते हैं वो उनके पास एक मीन्स की जो ये फॉस्फोलिपिड होता है तो ये तो सैचुरेटेड होती है और एक नॉन सैचुरेटेड होती है, मीन्स की अनसैचुरेटेड होती है। तो मीन्स इसमें क्या होता है कि एक डबल बॉन्ड होता है। तो ज़्यादातर जो भी फॉस्फोलिपिड पाए जाते हैं plasma membrane में उनमें एक एसाइल चेन सैचुरेटेड होती है और दूसरी अनसैचुरेटेड होती है जिसके पास एक डबल बॉन्ड होता है। मीन्स कि कोई भी एसाइल चेन है उसमें एटलीस्ट वन अगर डबल बॉन्ड है तो उसको हम लोग अनसैचुरेटेड कहेंगे। तो अगर हम लोग फैटी एसिड को देखें तो फैटी एसिड भी तीन तरह के होते हैं। एक होते हैं फुल्ली सैचुरेटेड, फुल्ली सैचुरेटेड, दूसरे होते हैं mono unsaturated sorry mono unsaturated और तीसरे होते हैं पॉली अनसैचुरेटेड। तो अगर फुल्ली सैचुरेटेड की बात करें तो यहाँ पे कोई भी डबल बॉन्ड नहीं होगा, मोनो अनसैचुरेटेड की बात करें तो एक डबल बॉन्ड होगा, और यहाँ पे अगर पॉली अनसैचुरेटेड की बात करें तो यहाँ पे होंगे more than one double bond. तो इस तरह से ये फैटी एसाइल चेन भी अलग अलग तरह की होती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग अनसैचुरेशन की बात करें तो ओलिक एसिड एक होता है, उसके पास क्या होता है कि वन मीन्स की वन डबल बॉन्ड होता है। अगर हम लोग जो एसेंशियल फैटी एसिड होते हैं जैसे कि लिनो लिनो सॉरी लिनोलिक एसिड, तो उसके पास दो डबल कार्बन बॉन्ड होते हैं, मीन्स कि दो दो डबल बॉन्ड होते हैं। और अगर हम लोग लिनोलेनिक की बात करें तो वहाँ पे थ्री डबल बॉन्ड होते हैं। तो इसीलिए या एरेक्डोनिक की बात करें तो वहाँ पे फोर डबल बॉन्ड होते हैं। तो इस तरह से हम लोग क्या कह सकते हैं कि ये पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, तो ये फैटी एसिड का एक मीन्स बेसिक आइडिया है, है मीन्स कि फैट कैसे बनते हैं। तो फैट क्या होते हैं, एस्टरीफिकेशन मीन्स एस्टरीफाइड प्रोडक्ट्स होते हैं और वो ग्लिसरॉल उनकी बैकबोन होती है और इसके साथ फैटी एसिड का के साथ रिएक्शन होती है, हाइड्रोलिसिस होती है और फैट का फॉर्मेशन हो जाता है। तो अभी हम लोग जो plasma membrane में फॉस्फोलिपिड की बात करने वाले हैं तो वो हमारे हैं कॉम्प्लेक्स लिपिड। अब इन कॉम्प्लेक्स लिपिड में और सिंपल लिपिड में क्या डिफरेंस होता है? जो कॉम्प्लेक्स लिपिड होते हैं वहाँ पे सिन मीन्स कि एस एन थ्री नंबर के कार्बन पे जो ओ एच ग्रुप है, यहाँ पे एसाइल चेन ना होके यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप एक जुड़ता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं फॉस्फोटाइडिल मीन्स कि फॉस्फोटाइडिक एसिड बोलते हैं। तो अभी हम लोग अगर कॉम्प्लेक्स लिपिड की बात करें तो कॉम्प्लेक्स लिपिड में जैसे कि एक ग्लिसरॉल बैकबोन होती है, जैसा हमने यहाँ पे बताया ग्लिसरॉल बैकबोन है, और दूसरी कैटेगरी होती है स्फिंगोसिन बैकबोन होती है। तो यहाँ पे स्फिंगोसिन बैकबोन की बात हम लोग बाद में करेंगे, अभी हम लोग यहाँ पे ग्लिसरॉल बैकबोन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो ये आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, इस इन मॉलिक्यूल्स में ये पूरा स्ट्रक्चर रहेगा, बट यहाँ पे जो ये थ्री नंबर का एस एन थ्री नंबर का कार्बन है, यहाँ पे एसाइल चेन नहीं होगी, इसकी जगह पे एक फॉस्फेट ग्रुप होगा और कुछ अदर सब्स्टिट्यूएंट होंगे और वो बन जाएगा कॉम्प्लेक्स लिपिड। तो सिंपल लिपिड से ही एक तरीके से सिंपल लिपिड में ही अगर S N number three carbon पे कोई मीन्स अदर सब्स्टिट्यूएंट और फॉस्फेट जुड़ जाए तो उसको हम लोग कॉम्प्लेक्स लिपिड की कैटेगरी में रखते हैं। अब ये कॉम्प्लेक्स लिपिड बहुत तरह के होते हैं, जैसे लेसाइथिन, सिफेलिन, इनोसिटॉल, ये हम अभी आगे आपको डिस्कस करने वाले हैं। अब यहाँ पे ये देखिए कॉम्प्लेक्स लिपिड बना हुआ है, मीन्स कि कॉम्प्लेक्स लिपिड के बारे में बताया गया कि कॉम्प्लेक्स लिपिड क्या है, वो भी एस्टरीफाइड प्रोडक्ट्स होते हैं क्योंकि वहाँ पे भी एस्टरीफिकेशन रिएक्शन होती है, क्योंकि बैकबोन क्या है, ग्लिसरॉल है, ग्लिसरॉल ग्लिसरॉल क्या है, एक तरीके का अल्कोहल अल्कोहलिक मॉलिक्यूल है, और साथ में fatty acyl chain S N number one carbon पे और S N number two means S N two carbon पे एसाइल चेन जुड़ती है और थर्ड कार्बन पे जुड़ता है एक फॉस्फेट ग्रुप। तो हम लोग यहाँ पे एक स्ट्रक्चर उसका ऐसे ही बना लेते हैं कि मान लीजिए कि किस तरह का स्ट्रक्चर मीन्स डेवलप हो जाएगा कि ये हम लोग ये ग्लिसरॉल बैकबोन हम बना रहे हैं, यहाँ पे C H two O C और यहाँ पे हो जाएगा O और यहाँ पे एक एसाइल चेन। इसके बाद सेम फिर यहाँ भी वैसे ही हो जाएगा। और अब इस वाले कार्बन पे, इस कार्बन पे क्या हो जाएगा, इस कार्बन पे हो जाएगा यहाँ पे जो O H group है इसका O आ गया और साथ में यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप का एडिशन हो जाएगा। अब ये फॉस्फेट ग्रुप इस तरह का स्ट्रक्चर यहाँ पे बन जाएगा। तो इस स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं फॉस्फोटाइडिक एसिड, इसको बोलते हैं फॉस्फोटाइडिक एसिड। इसके पास एक फॉस्फेट ग्रुप होता है। तो सिंपल लिपिड का पूरा स्ट्रक्चर वैसा ही है, बस एस एन नंबर मीन्स कि एस एन थ्री पे कार्बन नंबर, जो S N three carbon number है वहाँ पे O H से जो हाइड्रोलिसिस होती है वहाँ पे एक फॉस्फेट ग्रुप जुड़ जाता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं फॉस्फोटाइडिक एसिड। अब इस फॉस्फोटाइडिक एसिड में फर्दर अगर अदर मॉलिक्यूल्स जुड़ते हैं तो उस हिसाब से इनके नॉमेनक्लेचर हो जाते हैं। तो अब ये क्या है, फॉस्फोटाइडिक एसिड बेस्ड कंपाउंड यहाँ पे दिए हुए हैं, मॉलिक्यूल दिए हुए हैं। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉस्फोटाइडिक का एसिड का मीन्स स्ट्रक्चर क्या होता है कि ये एक ग्लिसरॉल बैकबोन होगी, उसके साथ दो एसाइल चेन होंगे और साथ में यहाँ पे एक फॉस्फेट ग्रुप होगा। अब तो ज़्यादातर जो भी मेम्ब्रेन में लिपिड पाए जाते हैं वो फॉस्फोटाइडिक एसिड बेस्ड होते हैं। उनके पास एक ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल होता है जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, उनके पास एक फॉस्फेट ग्रुप होता है जैसा कि ये यहाँ पे पाया जा रहा है। और अगर यहाँ पे फिर और सब्स्टिट्यूएंट मीन्स कि इस O H के जगह पे O H से क्या जुड़ सकता है, या तो सीरीन जुड़ सकता है, या तो एथेलोनामीन जुड़ सकता है, या फिर यहाँ पे दिया हुआ है कोलिन, कोलिन जुड़ सकता है, या इनोसिटॉल। तो इस तरीके से ये अलग अलग इनके नाम हो जाते हैं। अगर सीरीन जुड़ता है तो उस मॉलिक्यूल को बोलते हैं फॉस्फोटाइडिल सीरीन, अगर एथोलोनामीन जुड़ता है तो उस मॉलिक्यूल को बोलते हैं फॉस्फोटाइडल एथोलोनामीन, और अगर कोलिन जुड़ता है तो फॉस्फोटाइडल कोलिन, और इनोसिटॉल जुड़ता है जो कि कार्बोहाइड्रेट मोइटी, तो क्या हो जाता है फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल। तो इस तरह से ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मॉलिक्यूल्स बन जाते हैं जिनको हम लोग बोलते हैं मीन्स phospholipids. अब ये phospholipids के कुछ मीन्स की जो सेम मॉलिक्यूल हमने जैसे ये नाम बताया, इनको हम लोग और भी नाम से जानते हैं, जैसे कि फॉस्फोटाइडल कोलिन को लेसाइथिन बोला जाता है, सिफेलिन मॉलिक्यूल बोला जाता है फॉस्फोटाइडल इथेलोनामीन और फॉस्फोटाइडल सीरीन को। प्लाज्मेलोजन क्या होते हैं, प्लाज्मेलोजन एक डिफरेंट टाइप के, यहाँ पे एस्टर बॉन्ड्स नहीं पाए जाते, जैसा कि अभी हम लोग यहाँ पे ये एस्टर बॉन्ड्स देख रहे हैं, यहाँ पे पाया जाता है ईथर बॉन्ड, और ये तो इनको बोलते हैं ईथर लिपिड। और कार्डियोलिपिन क्या होता है, जो कि माइटोकॉन्ड्रिया में देखे गए हैं और ये हार्ट मसल्स में पाए देखे गए थे, तो वहाँ पे कार्डियोलिपिन क्या होते हैं, कार्डियोलिपिन में दो फॉस्फोटाइडल मॉलिक्यूल जुड़ जाते हैं। लाइक कि अगर एक ये मॉलिक्यूल है, हाँ अगर हम लोग ये मॉलिक्यूल, तो दूसरा मॉलिक्यूल इसी के इस तरह से जुड़ जाएगा। तो अगर एक इसका स्केलेटन देखें तो कुछ इस टाइप का ये स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि दो फॉस्फोलिपिड मीन्स टू फॉस्फोटाइडल मॉलिक्यूल जुड़ जाते हैं, तो इसलिए हम लोग बोलते हैं इनको di acyl phosphatidyl glycerol cardiolipin को। तो ये स्ट्रक्चर होता है। तो बेसिकली जो plasma membrane में पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं लेसाइथिन, सिफेलिन और फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल।
अब दूसरी कैटेगरी है जो मेम्ब्रेन लिपिड में पाए जाते हैं, उनमें है स्फिंगोसिन बेस्ड। और अब स्फिंगोसिन क्या होता है? स्फिंगोसिन का मतलब होता है कि ये इनके पास ये अमाइनो अल्कोहल्स होते हैं। ये क्या होते हैं? अमाइनो अल्कोहल्स। और इनके पास एक लॉन्ग चेन होता है, उस चेन में इटसेल्फ एक डबल बॉन्ड होने की वजह से ये क्या होते हैं, इटसेल्फ अनसैचुरेटेड होते हैं। इसका मतलब क्या है कि अभी तक हम लोग यहाँ पे देख रहे थे तो यहाँ पे फैटी एसिड की वजह से यहाँ पे सैचुरेशन या अनसैचुरेशन क्रिएट हो रहा था, बट यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे ये मॉलिक्यूल जो स्फिंगोसिन है इसके पास खुद एक लॉन्ग चेन है जो कि अनसैचुरेटेड मीन्स कि उसके पास एक डबल बॉन्ड स्ट्रक्चर है जिसकी वजह से वो अनसैचुरेटेड है। तो स्फिंगोसिन क्या होता है? स्फिंगोसिन अमाइनो अल्कोहल्स मॉलिक्यूल है, उनके पास एक लॉन्ग चेन हाइड्रोकार्बन की होती है और उनको फैटी एसाइल मीन्स कि उनके पास उनको बैकबोन की ज़रूरत नहीं है, उनको ग्लिसरॉल बैकबोन की ज़रूरत नहीं है, उनके पास इटसेल्फ एक एसाइल चेन है, अमाइनो अल्कोहल्स है, लॉन्ग चेन है और अनसैचुरेटेड मीन्स हाइड्रोकार्बन होता है। अब अगर हम लोग स्फिंगोसिन बेस्ड मॉलिक्यूल की बात करते हैं तो टू टाइप्स के होते हैं, स्फिंगोमाइलिन और ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड्स। अगर हम लोग स्फिंगोमाइलिन की बात करते हैं तो स्फिंगोमाइलिन में आप देख सकते हैं कि क्या है, स्फिंगोसिन है। स्फिंगोसिन में क्या क्या स्ट्रक्चर होता है, अल्कोहल और अमाइन होता है। और अगर हम लोग आ, इसकी बात करें तो अगर स्फिंगोमाइलिन है तो उसके पास एडिशनली एक फॉस्फेट और कोलिन ग्रुप जुड़ जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं पहले स्फिंगोसिन का। यहाँ पे हम इसको डिलीट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाते हैं स्फिंगोसिन का। अब इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो सी एच टू ग्रुप है, यहाँ पे सी एच ग्रुप इस तरह से जुड़ के यहाँ पे एक अमाइनो ग्रुप बन जाएगा, जुड़ेगा, और इसके बाद यहाँ पे एक C H three O H group जुड़ेगा। ये मॉलिक्यूल, इसको हम लोग बोलते हैं स्फिंगोसिन। हम्म स्फिंगोसिन में हमने क्या बताया कि स्फिंगोसिन कैसे होते हैं, amino alcohol with long chain. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए बहुत लंबी सी हाइड्रोकार्बन चेन है, यहाँ पे सी एच टू ट्वेल्व लिखा हुआ है, तो ये क्या है, एक लंबी चेन है। और इसके बाद यहाँ पे एक डबल बॉन्ड भी है, इसलिए ये इटसेल्फ अनसेचुरेटेड फॉर्म है और इसके पास एक अमाइनो ग्रुप, ये अमाइनो ग्रुप है और एक ये अल्कोहल ग्रुप है। तो ये स्ट्रक्चर होता है स्फिंगोसिन का। अब इस स्फिंगोसिन मॉलिक्यूल से तो ये क्या होगा, ये एसाइल चेन का काम करेगी क्योंकि इस तरह का स्ट्रक्चर है। और अगर आप स्फिंगोसिन का डायग्राम कुछ और भी बुक्स में देखें तो ज़रूरी नहीं कि आपको इसका स्ट्रक्चर इस तरह से मिले, हो सकता है कि ये आगे भी जुड़ा हो, तो बट उसमें कंटेंट तो वही रहेगा, इतने ही कार्बन, वही एक अमाइनो ग्रुप और अल्कोहल ग्रुप ऐसा ही रहेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये ओ एच ग्रुप है, यहाँ पे एक फॉस्फेट ग्रुप जुड़ जाए और यहाँ पे इसके साथ साथ यहाँ पे अगर कोलिन जुड़ जाए तो ये बन जाएगा स्फिंगोमाइलिन। अभी आपको क्लियर हो गया होगा कि स्फिंगोसिन मॉलिक्यूल से, स्फिंगोसिन मॉलिक्यूल के पास एक अमाइनो अल्कोहल ग्रुप होता है, एक लॉन्ग हाइड्रोकार्बन टेल होती है, मींस चेन होती है, और उसके पास एक डबल बॉन्ड होता है। तो इटसेल्फ ये अनसेचुरेटेड फॉर्म है। और यहाँ पे जो ओ एच ग्रुप है, यहाँ पे अगर एक फॉस्फेट ग्रुप का एडिशन हो जाए और साथ में कोलिन हो जाए तो ये बनाता है स्फिंगोमाइलिन। स्फिंगोमाइलिन स्पेशली जो मीन्स एनिमल की plasma membrane होती है वहाँ पे प्रोमिनेंट होती है माइलिन शीथ, आपने सुना होगा माइलिन शीथ के नाम से। और माइलिन जो माइलिन जो एक्सॉन पे या न्यूरॉन्स पे जो पाए जाते हैं माइलिन, वो क्या करते हैं, एक्सॉन्स को इंसुलेट करते हैं, इंसुलेशन का काम करते हैं। तो ये इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मीन्स कंपोनेंट है एनिमल सेल के लिए। अब अगर हम लोग, तो ये आपको स्फिंगोमाइलिन समझ में आ गया होगा, तो ये पाया जाता है आउटर लीफलेट में। तो अभी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि आउटर लीफलेट में क्या पाया जाता है, लेसाइथिन और स्फिंगोमाइलिन। इनर लीफलेट में क्या पाया जाता है, सिफेलिन। अब यहाँ पे जो स्फिंगोसिन बेस्ड सेकेंड टाइप के मॉलिक्यूल है जिनको बोला जाता है ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड। तो ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड में क्या होगा कि स्फिंगोसिन एज it is, जैसा कि ये मॉलिक्यूल है यहाँ पे वैसा ही स्फिंगोसिन होगा, बट यहाँ पे फॉस्फेट और कोलिन ना होके यहाँ पे जुड़ेगा शुगर मॉलिक्यूल, और शुगर मॉलिक्यूल के एडिशन को हम लोग बोलते हैं ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड्स। तो स्फिंगोसिन मॉलिक्यूल स्फिंगोसिन मॉलिक्यूल से अगर एक शुगर मॉलिक्यूल जुड़ जाए तो ये हमारा बन जाता है ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड। अब ये थ्री टाइप्स के होते हैं, सेरेब्रोस सेरेब्रोसाइड्स, ग्लोबोसाइड्स और गैंग्लियोसाइड्स। सेरेब्रोसाइड क्या होते हैं, मीन्स कि शुगर मॉलिक्यूल अगर एक हो, मीन्स कि sphingosine plus one sugar molecule, तो सेरेब्रोसाइड बोले बोला जाएगा। ग्लोबोसाइड क्या होता है कि sphingoside plus more than one sugar molecule means two हो, थ्री हो, तो इस तरह से सपोज कि थ्री शुगर मॉलिक्यूल है तो उसको हम लोग बोलते हैं ग्लोबोसाइड्स। और इन three molecule means sugar molecule में कोई भी न्यूरामिक एसिड नहीं होना चाहिए। अगर हम लोग गैंग्लियोसाइड की बात करें तो गैंग्लियोसाइड का मीन्स क्या होता है कि इसमें एक शुगर स्फिंगोसिन मॉलिक्यूल होता है, साथ में यहाँ पे एक मॉलिक्यूल होगा थ्री कार्बन का sugar, sorry three carb three sugar molecule होंगे, और जो थ्री शुगर मॉलिक्यूल होंगे वो उनमें से एक होना चाहिए न्यूरामिक एसिड। तो इस तरह से ये सेरेब्रोसाइट, गैंग्लियोस, ग्लोबोसाइट, गैंग्लियोसाइट के स्ट्रक्चर होते हैं। ये आपको अभी तक क्लियर हो गया होगा कि एक बार हम बहुत ही शॉर्ट में रिवाइज कर देते हैं कि जो लिपिड मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं वो टू टाइप के होते हैं। एक फॉस्फोटाइडिक एसिड बेस्ड होते हैं। फॉस्फोटाइडिक एसिड क्या होता है, मीन्स कि अगर जो सिंपल फैट होते हैं उनके S N number S N three carbon पे अगर O H पे फॉस्फेट ग्रुप लग जाता है तो फॉस्फोटाइडिक एसिड बन जाता है, और उससे अगर मीन्स कि डिफरेंट डिफरेंट ग्लिसरॉल एक बैकबोन उसमें पाई जाएगी और उस उसके साथ एक फॉस्फेट ग्रुप होगा, कोलिन जुड़ेगा तो फॉस्फोटाइडल कोलिन हो जाएगा, सीरीन जुड़ेगा तो फॉस्फोटाइडल सीरीन, या एथोलोनामीन जुड़ेगा तो फॉस्फोटाइडल एथोलोनामीन। और साथ में आ, दूसरी तरफ स्फिंगोसिन मॉलिक्यूल की बात करें तो ये अमाइनो अल्कोहल मॉलिक्यूल होते हैं, इनके पास एक लॉन्ग चेन हाइड्रोकार्बन होती है जो कि अनसैचुरेटेड होती है। और स्फिंगोसिन में अगर फॉस्फेट ग्रुप और कोलिन जुड़ जाता है तो स्फिंगोमाइलिन हो जाता है। और स्फिंगोमाइलिन और भी तरह के होते हैं कि वहाँ पे सीरीन और एथेल सीरीन जुड़े या एथोलोनामीन जुड़े, तो बट हम लोग यहाँ पे स्फिंगोमाइलिन की बात कर रहे हैं। और फिर स्फिंगो ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड्स क्या होते हैं, स्फिंगोसिन और साथ में इसके शुगर मॉलिक्यूल जुड़ जाए तो ग्लाइकोस्फिंगोलिपिड्स बोलते हैं। ये थ्री टाइप्स के होते हैं, सेरेब्रो सेरेब्रोसाइड जहाँ पे एक शुगर मॉलिक्यूल जुड़े, ग्लोबोसाइड जहाँ पे थ्री शुगर मॉलिक्यूल जुड़े उसमें कोई भी न्यूरामिक एसिड नहीं होना चाहिए, गैंग्लियोसाइड जहाँ पे स्फिंगोसिन के साथ थ्री शुगर मॉलिक्यूल जुड़े और साथ में एक मीन्स की उसमें से थ्री मॉलिक्यूल में से कम से कम एक मॉलिक्यूल न्यूरामिक एसिड का होना चाहिए, तब उसको हम लोग गैंग्लियोसाइड बोलते हैं। तो ये बहुत ही बेसिक आइडिया था लिपिड के बारे में, और अब आपको इन सब चीज़ों से ये समझ में आएगा कि किस तरीके से हम लोग चार्ज को कैलकुलेट करते हैं। तो अभी हम लोग ये एक मीन्स की एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, ये बहुत ही बेसिक स्ट्रक्चर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोलिन मॉलिक्यूल है, तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये किस तरह का मॉलिक्यूल दिख रहा है, ये है हाइड्रोफिलिक, और ये होता है हाइड्रोफोबिक। हाइड्रोफोबिक क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है और दूसरा सैचुरेटेड फैटी एसिड है। फैटी एसिड होने की वजह से ये क्या है, हाइड्रोफोबिक है। कोलिन और फॉस्फेट ग्लिसरॉल मिला के हाइड्रोफिलिक बनाते हैं। और यहाँ पे अगर मॉलिक्यूल, यहाँ पे कोलिन है, यहाँ पे सीरीन भी हो सकता है, यहाँ पे एथोलामीन भी हो सकता है। और यहाँ पे जो लिंकेज होती है इस लिंकेज को बोलते हैं एस्टर लिंकेज। तो ये एक ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड का स्केलेटन है जो कि हम लोग अभी इतनी देर से इसी पे बात कर रहे थे। और ये है ग्लाइकोलिपिड्स। ग्लाइकोलिपिड्स में ये शुगर मॉलिक्यूल ग्लिसरॉल बैकबोन के साथ और साथ में यहाँ पे हाइड्रोफिलिक अनसैचुरेटेड मीन्स की फैटी एसिड, जिसमें कि एक सैचुरेटेड और दूसरी अनसैचुरेटेड होती है। अब हम लोग नेक्स्ट चार्ज की बात करते हैं। तो क्योंकि हम लोग ये जान चुके हैं कि कितने टाइप के मॉलिक्यूल पाए जाते हैं, कि फॉस्फोटाइडल कोलिन, फॉस्फोटाइडल एथोलामीन और सीरीन, फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल। तो ये मॉलिक्यूल जब लिपिड मेम्ब्रेन पे रहते हैं तो इनके पास कौन से चार्ज होते हैं, हम लोग इसके बारे में अभी डिस्कशन करने जा रहे हैं।
बट ये जितना भी हम चीज़ बताएंगे वो सारा हम एट फिजियोलॉजिकल पी एच पे बताएंगे, क्योंकि मेम्ब्रेन की बात है तो हम लोग फिजियोलॉजिकल पी एच को कंसीडर करते हुए ही चलेंगे। अब हमें पता है कि जो फॉस्फोटाइडिक एसिड होता है वो बेसिक बैकबोन होता है किसी भी फॉस्फोलिपिड के लिए। मीन्स कि जो फॉस्फोलिपिड हैं जितने भी टाइप के पाए जाते हैं। अब अगर हम लोग मीन्स कि फॉस्फोटाइडिक की एक हम बहुत शॉर्ट में यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाते हैं, इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर था कि यहाँ पे ओ एच सॉरी यहाँ पे कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़ के यहाँ फैटी एसाइल चेन, ये अभी हम लोगों ने देखा है स्ट्रक्चर जस्ट थोड़ी देर पहले। तो ये हो गया, इसमें से एक एसाइल चेन सैचुरेटेड, एक अनसैचुरेटेड, और साथ में यहाँ पे यहाँ पे जो O H group है यहाँ पे जुड़ता है एक फॉस्फेट ग्रुप। अब हम लोग इस फॉस्फेट की मेन बात करते हैं। तो अगर हम लोग इस फॉस्फेट की बात करें तो ये फिजियोलॉजिकल पी एच पे कुछ इस फॉर्म में रहता है। मीन्स कि फॉस्फोटाइडिक एसिड ये जो स्ट्रक्चर बना है जो कि फॉस्फोलिपिड्स का बैकबोन होता है, अगर हम लोग इसका इसको फिजियोलॉजिकल पी एच पे देखें तो जो इसके पास फॉस्फेट ग्रुप पाया जा रहा है फिजियोलॉजिकल पी एच पे, इस पर इस तरह का अरेंजमेंट होता है, मीन्स कि माइनस वन चार्ज होता है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि किस तरह का पी एच है, उसी अकॉर्डिंग यहाँ पे चार्ज चेंज होगी। सपोज कि अगर पी एच हायर साइड पे जाएगा तो ये फिर से क्या होगा, बेसिक कंडीशन होगी, तो उस समय ये आयनाइज होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि एक चार्ज और क्रिएट हो जाएगा। तो मीन्स कि यहाँ पे पीके और पीके वैल्यूज़ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, बट हम वो चीज़ यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे। बट आप इतना समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि ये वाला जो ग्रुप है फिजियोलॉजिकल पी एच पे फॉस्फेट पे सिर्फ एक चार्ज होता है, इसलिए फॉस्फोटाइडिक एसिड पे नॉर्मली क्या चार्ज होता है, माइनस वन चार्ज होता है। तो अब अब हम लोग इस तरह से ये चीज़ हम लोगों ने देख लिया। तो अब मान लीजिए कि पहला मॉलिक्यूल होता है फॉस्फोटाइडिल कोलिन। तो अगर ये सिर्फ फॉस्फोटाइडिक एसिड मेम्ब्रेन पे हो तो उसके पास क्या चार्ज होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। लेकिन इस फॉर्म में लिपिड नहीं पाए जाते हैं मेम्ब्रेन पे, मेम्ब्रेन पे पाए जाते हैं या तो उनके एक पर्टिकुलर सब्स्टिट्यूएंट के साथ अटैच होते हैं तब उसके फॉर्म में पाए जाते हैं। तो मान लीजिए फॉस्फोटाइडिल कोलिन की बात करें तो ये फॉस्फोटाइडिक एसिड है और यहाँ पे एक आगे कोलिन मॉलिक्यूल जोड़ दिया जाता है। तो अगर हम लोग कोलिन के स्ट्रक्चर की बात करें कि कोलिन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो कुछ ऐसा होता है। हम्म तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो कोलिन मॉलिक्यूल होता है, यहाँ पे एक आगे O H group होता है जो कि हाइड्रोलिसिस करेगा, यहाँ से इसके इस ग्रुप से यहाँ पे हाइड्रोलिसिस होती है और ये फिर यहाँ पे कोलिन मॉलिक्यूल स्ट्रक्चर ऐड हो जाता है। तो अगर हम लोग कोलिन मॉलिक्यूल पे चार्ज की बात करें तो कोलिन मॉलिक्यूल के पास यहाँ पे इस इसके होने की वजह से प्लस वन चार्ज होता है। अब इस मीन्स की फॉस्फोटाइडिक एसिड के पास कौन सा चार्ज था, माइनस वन। अब कोलिन मॉलिक्यूल इससे जुड़ गया तो इसके पास कौन सा चार्ज हो गया, प्लस वन, मीन्स कि प्लस वन इसके पास चार्ज है, माइनस वन इसके पास चार्ज है। और ये फॉस्फोटाइडिक एसिड कहाँ, plasma membrane के ऊपर पाया जा रहा है और plasma membrane में फिजियोलॉजिकल पी एच पे बात कर रहे हैं। अगर हम लोग फिजियोलॉजिकल पी एच पे बात नहीं करेंगे तो इस फॉस्फेट पे माइनस वन चार्ज की जगह पे कोई और भी चार्ज हो सकता है। तो फिजियोलॉजिकल पी एच पे इस फॉस्फेट पे माइनस वन चार्ज होता है। तो जब ये फॉस्फोटाइडिक एसिड मेम्ब्रेन पे है तो उस समय इसके पास नेगेटिव चार्ज है और इससे अगर कोलिन मॉलिक्यूल ऐड हो जाए तो कोलिन के पास क्या था, कोलिन के पास है प्लस वन चार्ज। तो ये प्लस वन और माइनस वन चार्ज मिलके कौन सा चार्ज मेम्ब्रेन पे क्रिएट कर देंगे, जीरो चार्ज क्रिएट कर देंगे। तो चार्ज ऑन फॉस्फोटाइडल कोलिन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जब फॉस्फोटाइडल कोलिन कहाँ पे होगा, मेम्ब्रेन के ऊपर होगा। मीन्स कि कोलिन पे कौन सा चार्ज है, प्लस वन है। फॉस्फोटाइडिक एसिड के ऊपर कौन सा चार्ज है, माइनस वन है। दोनों चार्ज को अगर हम मीन्स वो करेंगे, जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो चार्ज हो जाएगा। तो फॉस्फोटाइडल कोलिन जब मेम्ब्रेन पे पाया जाता है तो उसके पास जीरो चार्ज होता है। अब हम लोग नेक्स्ट मॉलिक्यूल फॉस्फोटाइडल एथोलोनामीन की बात करते हैं। अब एथोलोनामीन जो होता है, अब इसके भी हम लोग इस, इसका भी एक स्ट्रक्चर हम लोग देख लेते हैं जो कि एथोलोनामीन का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही स्ट्रक्चर होता है कि एक सी एच ग्रुप होता है इस तरह से और यहाँ पे होते हैं एक अमाइनो ग्रुप और इसके आगे यहाँ पे एक ओ एच ग्रुप होता है। और ये मॉलिक्यूल जो आपको ये दिख रहा है ये फर्दर यहाँ पे अभी तो कोलिन था, अब अगर यहाँ पे एथोलोनामीन हो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि ये OH और ये OH हाइड्रोलिसिस करेगा और ये मॉलिक्यूल यहाँ पे जुड़ जाएगा, तो इसका नाम हो जाएगा फॉस्फोटाइडिल एथोलोनामीन। अब क्योंकि इसके ऊपर तो ऑलरेडी हमें पता है कौन सा चार्ज होता है फॉस्फेट की वजह से, माइनस वन चार्ज होता है, और इसके ऊपर भी अभी यहाँ पे ये इस इस एथोलोनामीन का स्ट्रक्चर है तो इसके पास कौन सा चार्ज है, प्लस वन चार्ज है। तो charge on substituent plus one, charge on lipid means phosphatidic acid minus one, तो टोटल चार्ज क्या हो गया, जीरो। तो जो मेम्ब्रेन पे फॉस्फोटाइडल एथोलामीन पाया जाता है उसके ऊपर चार्ज कौन सा होता है, जीरो होता है। कोलिन के ऊपर चार्ज कौन सा होता है, जीरो होता है। अब हम लोग नेक्स्ट मॉलिक्यूल देख लेते हैं फॉस्फोटाइडल सीरीन का। अब सीरीन क्या है, एक अमाइनो एसिड है, आपको पता है अमाइनो एसिड का कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है कि यहाँ पे एक सी ओ एच ग्रुप और एक यहाँ पे एन एच टू ग्रुप और यहाँ पे H, और अगर सीरीन है तो कुछ इस तरह का मॉलिक्यूल होगा। अब हम लोग यहाँ पे फिजियोलॉजिकल पी एच की बात करें तो फिजियोलॉजिकल पी एच पे ये मॉलिक्यूल कैसे होते हैं, ये मॉलिक्यूल ज्विटर आयन फॉर्मेशन करते हैं। मीन्स कि यहाँ पे हो जाएगा एन एच थ्री प्लस और यहाँ पे हो जाएगा माइनस। तो जब ज्विटर आयन का फॉर्मेशन करेंगे तो ये इसके ऊपर कौन सा चार्ज हो जाएगा, हम्म इसके ऊपर चार्ज हो जाएगा जीरो, क्योंकि ज्विटर आयन का फॉर्मेशन किया तो सब्स्टिट्यूएंट के ऊपर चार्ज कौन सा हो गया कि प्लस वन प्लस वन और माइनस वन, तो इक्वल्स टू जीरो, क्योंकि ये ज्विटर आयन है। अब amphipathic sorry amphi amphipathic molecule है। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे जो लिपिड पे चार्ज मीन्स कि फॉस्फोटाइडिक एसिड, उसके पास कौन सा चार्ज है, माइनस वन चार्ज है। तो अब जो अगर फॉस्फोटाइडल सीरीन पाया जाएगा plasma membrane के ऊपर, तो फॉस्फोटाइडल सीरीन के ऊपर कौन सा चार्ज होना चाहिए, माइनस वन चार्ज होना चाहिए। तो अभी आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर फॉस्फोटाइडल सीरीन मेम्ब्रेन में पाया जा रहा है फॉस्फोलिपिड पे, तो उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज मीन्स कि माइनस वन चार्ज होगा। तो इसीलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है कि ये नेगेटिव चार्ज है, इसीलिए plasma membrane में जो सीरीन जो होते हैं वो सपोज कि ये यहाँ पे हम बना रहे हैं, ये लीफलेट है, आउटर लीफलेट और ये इनर लीफलेट। तो जो फॉस्फोटाइडल कोलिन है ये तो यहाँ पे पाया जाता है, फॉस्फोटाइडल एथोलामीन और फॉस्फोटाइडल सीरीन यहाँ पे पाया जाता है। तो जो ये फॉस्फोटाइडल सीरीन है ये क्या कर रहा है, ये क्रिएट करता है माइनस वन चार्ज। तो मेम्ब्रेन के ऊपर कौन सा चार्ज यहाँ पे हो जाएगा, माइनस माइनस चार्ज क्रिएट हो जाएगा। इसीलिए मेम्ब्रेन में जो इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट या जो रेस्टिंग पोटेंशियल होता है वहाँ पे इधर इस साइड में क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। तो ये इस इस चार्ज के कंट्रीब्यूशन के लिए कहीं ना कहीं ये फॉस्फोटाइडल सीरीन इन्वॉल्वमेंट का इन्वॉल्वमेंट होता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि अगर ऐसा ना हो तो आयंस के जो डिफरेंसेस होते हैं या जो आयन आते हैं इनका आना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक तरीके से डोनम इक्विलिब्रियम होता है, आप उसको रेफर कर सकते हैं किसी बुक से। डोनम इक्विलिब्रियम क्या होता है कि मीन्स की जो आयंस को इनसाइड या आउटसाइड सेल के जाना होता है वो किस तरह से मीन्स इक्विलिब्रिएट होके जाते हैं। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट मॉलिक्यूल की बात करते हैं। नेक्स्ट मॉलिक्यूल हमारा है फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल। तो अगर हम लोग फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, हाँ, तो फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो मॉलिक्यूल दिया हुआ है ये इसके ऊपर यहाँ पे शो हो रहा है कि इसके ऊपर चार्ज, लिपिड के ऊपर जो चार्ज होता है वो माइनस फोर होता है। तो अब इनोसिटॉल मॉलिक्यूल क्या होता है, मायोइनोसिटॉल मीन्स कि हम लोग उसको बोलते हैं phosphotidyl inositol four five bisphosphate. अब ये मॉलिक्यूल क्या करता है, सॉरी मेरा पेन नहीं चल रहा है, तो ये जो फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल मॉलिक्यूल दिख रहा है, इस मॉलिक्यूल की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये इनोसिटॉल मॉलिक्यूल है, ये जो सब्स्टिट्यूएंट होता है इनोसिटॉल, उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। अगर हम लोग फॉस्फोटाइडल मीन्स इनोसिटॉल के स्ट्रक्चर की को देखें तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है, यहाँ पे OH और इस तरह के मॉलिक्यूल जुड़े होते हैं। तो यहाँ पे एक O group और ऐसे फॉस्फेट ग्रुप लगा होता है और इसके बाद यहाँ पे एक H group होता है, साथ में यहाँ पे OH के साथ फॉस्फेट ग्रुप लगा होता है। तो यहाँ पे एक फॉस्फेट पे माइनस चार्ज होता है, यहाँ पे चार्ज, और इस तरह से यहाँ पे चार्ज होता है। तो माइनस थ्री चार्ज पाया जाता है फॉस्फोटाइडल इनोस मीन्स की इनोसिटॉल मॉलिक्यूल पे, और माइनस वन चार्ज किसके पास था, फॉस्फोटाइडल मीन्स की फॉस्फोटाइडिक एसिड के पास था। तो इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि जो फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल होता है, सॉरी यहाँ पे इनोसिटॉल होगा, जो फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल होता है उसके ऊपर माइनस फोर चार्ज होता है। किस तरीके से, क्योंकि फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल मीन्स कि इनोसिटॉल के पास कौन सा चार्ज है, माइनस थ्री। ये इस मॉलिक्यूल के पास फॉस्फेट ग्रुप और OH ग्रुप की वजह से माइनस थ्री चार्ज होता है। जो क्योंकि ये जो इनोसिटॉल मॉलिक्यूल किससे जुड़ेगा, फॉस्फोटाइडिक एसिड से जुड़ेगा, यहाँ पे इथेनोलामीन की जगह पे इनोसिटॉल जुड़ेगा, तो इसके ऊपर एक माइनस चार्ज था और यहाँ पे माइनस थ्री चार्ज था, तो माइनस वन और माइनस थ्री मिलके कितना बनाएंगे, माइनस फोर चार्ज। तो अगर फॉस्फो इनोसिटॉल मेम्ब्रेन में पाया जाएगा तो उसके ऊपर कौन सा चार्ज होगा, माइनस फोर चार्ज होगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जैसे कि आपको पता है कि ये फॉस्फो इनोसिटॉल कितना मीन्स मेजर रोल प्ले करता है कि जब मेम्ब्रेन या जब सिग्नलिंग होती है तो वहाँ पे या सिग्नलिंग पाथवे में फॉस्फोइनोसिटॉल पाथवे चलता है। तो इस तरीके से ये आ, बहुत सारे फंक्शन में इन्वॉल्वमेंट होते हैं, इसीलिए इनको कहाँ पे अरेंज करना है, इनर लीफलेट में अरेंज करना है, आउटर लीफलेट में अरेंज करना है, तो ये होता है। अब हम लोग ऑन the whole overall ये देख लेते हैं कि फिजियोलॉजिकल पी एच पे जो ये मॉलिक्यूल है, कौन कौन से molecule, phospho tidyl phosphatidyl choline, phosphatidyl ethanolamine, ये क्या होते हैं, न्यूट्रल होते हैं। क्यों न्यूट्रल होते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए क्या जीरो मीन्स कि जब ये लिपिड में मॉलिक्यूल थे तो ये क्या थे, जीरो चार्ज इन पे क्रिएट हो गया था। किस वजह से, क्योंकि इनके पास खुद के पास क्या था, प्लस वन चार्ज था, और इसके पास जो फॉस्फोटाइडिक एसिड ये वाला कंपोनेंट था इसके पास माइनस चार्ज था, तो दोनों ने मिला के न्यूट्रल कर लिया, मीन्स जीरो कर लिया। तो इसलिए जो फॉस्फोटाइडल कोलिन और फॉस्फोटाइडल एथोलामीन होते हैं उनके पास न्यूट्रल होता है। फॉस्फोटाइडल इनोसिटॉल और फॉस्फोटाइडल सीरीन के पास नेगेटिवली चार्ज होते हैं जब ये मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट होते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है क्योंकि ऐसे कोलिन के ऊपर प्लस चार्ज है, एथोलामीन के पास प्लस प्लस चार्ज है, बट जब ये मेम्ब्रेन पे फॉस्फोटाइडल कोलिन के फॉर्म में रहते हैं तो उस समय क्या ये चार्ज क्रिएट करेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया।